delhi police की crime branch, प्रवर्तन निदेशालय, इनकम टैक्स के बाद अब निजामुद्दीन मरकज देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी के रडार पर है। CBI निजामुद्दीन मरकज पर कई तरह के आरोपों की जांच करेगी। सूत्रों के मुताबिक CBI ने अपनी प्रारंभिक जांच शुरू कर दी है। इसके लिए delhi police की crime branch से संबंधित दस्तावेज लिए गए हैं। delhi police कोरोना फैलाने को लेकर मरकज के खिलाफ पहले से ही जांच कर रही है। CBI ने मरकज के हवाला कनेक्शन और विदेशी चंदे से जुड़ी जानकारी भी जुटाई है। शुरुआती जांच में ठोस सबूत मिलने के बाद CBI FIR दर्ज करेगी। सूत्रों के मुताबिक CBI की जांच का दायरा मरकज के फंडिंग के इर्द गिर्द होगा। मरकज से जुड़े 35 देशों के 910 विदेशियों के खिलाफ delhi police आरोप पत्र दाखिल कर चुकी है। इन पर वीजा नियमों के उल्लंघन, महामारी से जुड़ी गाइडलाइंस की अनदेखी जैसे आरोप हैं। निजामुद्दीन मरकज पर प्रवर्तन निदेशालय पहले ही maulana saad समेत 9 लोगों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज कर चुका है। tablighi markaz के maulana saad पर जानबूझकर कोरोना फैलाने का आरोप है। delhi police ने जो चार्जशीट दाखिल की है उसमें भी maulana saad का जिक्र है। maulana saad के करीबियों पर भी शिकंजा कस चुका है। जांच के दौरान जमात से जुड़े कई लोगों ने माना कि वो maulana saad के कहने पर 20 मार्च के बाद भी मरकज में रुके हुए थे। फिलहाल maulana saad और मरकज के काम करने का तरीका सब कुछ जांच के घेरे में है। कोरोना से खुली पूछताछ की परत मनी लॉन्ड्रिंग तक जा पहुंची। अब देखना है कि CBI को tablighi jamaat केस में क्या ठोस मिलता है। अरविंद ओझा, दिल्ली, आज तक।